हर एक इंसान किसी ना किसी तरह से एक दुसरे से जुड़ा हुआ होता है और उनकी personality उनकी emotions पर उनकी involvement पर depend करती है तो आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ 10 types of human personality तो चलिए शुरू करते हैं सो पहली human personality कुछ इस तरह के लोग होते हैं जो बहुत selfish होते हैं वो हर काम में सिर्फ अपने लिए सोचते हैं कि उस काम में उनका क्या फाइदा है इस तरह के लोगों को कहते हैं egoist दूसरी तरफ कुछ इस तरह के लोग होते हैं जो हमेशा सिर्फ अपनी बाते करते हैं उनकी हर बातों में I सिर्फ अपनी ही बात होती है इस तरह के लोगों को कहते हैं Egotist E-G-O-T-I-S-T कुछ ऐसे लोग भी इस दुन्या में होते हैं जो दुसरों की हेल्प करते हैं और उनसे हेल्प की उमीद नहीं करते हैं इस तरह के लोगों को कहते हैं E-L-T-R-U-I-S-T कुछ इस तरह के लोग होते हैं जो बहुत मूडी होते हैं बहुत खामोश रहते हैं अधिकतर अपना समय अकेले में बिताते हैं और सोसाइटी के साथ अपना समय नहीं बिताते इस तरह के लोगों को कहते हैं Introvert I-N-T-R-O-V-E-R-T Let's do it together कुछ लोग अपना काम दूसरों के साथ करना पसंद करते हैं अपनी सारी समस्याओ को दूसरों के साथ डिसकस करते हैं इस तरह के लोगों को कहते हैं Extrovert E-X-T-R-O-V-E-R-T आपने कुछ लोगों को देखा होगा जो कभी-कभी अपनी समस्याओं दूसरों के साथ आसानी से डिसकस कर लेते हैं और कभी-कभी नहीं कर पाते हैं इस तरह के लोगों में Extrovert और Introvert ये दोनों personality पाय जाती है और इन्हें Ambivert कहते हैं A-M-B-I-V-E-R-T People are not good अब कुछ लोग तो पूरी human race से ही नफरत करते हैं उन्हें पसंद नहीं करते हैं सब लोगों को बुरा मानते हैं उनसे दूर जाते हैं इस तरह के लोगों को कहते हैं Misanthrop Women are not good कुछ लोग औरतों से नफरत करते हैं उन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं मानते इस तरह के लोगों को कहते हैं Misogynist A person who hates man कुछ लोग आदमियों से ही नफरत करते हैं इसे misandry कहते हैं Misan dry So today's last word is Misogamist A person who hates marriages Aisa insan जो शादियों से नफरत करता है M-I-S-O-G-A-M-I-S-T So guys, thanks for watching this video I hope this video will be helpful for you